हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं फिल्की शर्चा करेंगे फिलाल और सर्फिर्थम आरम करेंगे आपके विफसाय से के विफसाय के हालाद इस महा जून में आप मगर राशी वालों के कैसे रहने वाले हैं तो आईए जानते हैं देखिए जहां तक आपके विफसाय का प्रिशन है तो आपके विफसाय के जो ल बहुत विशेश परिणामों की प्राप्ति आपको हो जाए इस महाँ इस प्रकार की उम्मीद आपको नहीं करनी चाहिए सामानने रूप से भी अगर चलता रहे तो बहुत बड़ी बात क्योंकि आप मकर राशी के जो जातक हैं आपके जीवन में शनी की साड़े साती का भी पूर्ण रूप से प्रभाव आप पर बना हुआ है उनके रहते हुए आपकी मानसिक परिशानिया आए, परिशानिया बहुत अधिक हो रही है, आप मानसिक रूप से काफी परिशान हो जाते हैं बीच बीच में, परिशानिया कई बार बहुत अधिक हो जाती हैं, बढ़ जाती हैं, तो यह सब होता है आपके कार्य छेतर में ही क अपने हाथों में, अपने रोजगार में हैं, आप चैव्यापार में, कहीं पर भी हैं आप, तो बहुत समल करके काम आप करें, बहुत जिम्मेवारी के साथ करें, पूरे इमानदारी, पूरे निष्ठा के साथ करें, किसी उपर निर्भर ना रहें अपने कार्यों को ले करके आफिस के और बहुत तसलिए के साथ काम करें जल्दबाजी में ना करें अगर आप इन बातों का रखेंगे ध्यान पूरा पेशेंस के साथ कार्य करेंगे तो आपको कुछ परिणामों की प्राप्ति आपके अनुकूल होती रहे की सामाने रूप से अन्य था परिशानियां बीच बीच में कभी कोई काम बिगड़ जाएगा उसके लिए टाइम जादा लग गया समय जादा लग गया मेहनच जादा लग गई तो ये कुछ इस प्रकार के बनेंगे हालाथ और क्योंकि जो मैं देख पा रहा हूँ अब मैं इंकम की बात करने जा रहा हूँ आपसे आपके आये के हालाथ कैसे रहेंगे तो देखिए जहां तक इंकम का प्रिश्ण है इंकम जो है वो आपकी पंद्रे जून तक मुझे प्रभावित लगती है पूर्ण रूप से इंकम आपकी 15 जून तक पूर्ण रूप से प्रभावित लग रही है उसके बाद कुछ आशिक रूप से उसमें सुधार होगा ये कहें कि हमें 15 जून के बाद पूरा सुधार होगा पैसे का आवा गवन पूरून रूप से रहेगा तो इसके लिये तो मैं आपसे नहीं कह पाँगा इतनी बात तो क्योंकि आपकी जो इंकम के घर के स्वामी मंगल हैं वो पूर्ण रूप से अपनी नीच राशी में नीच के हो करके बैठे हुए हैं तो इंकम तो आपकी प्रभावित रहेगी या कम होगी और 15 जून तक तो विशेश रूप से और 15 जून के बाद भ के लिए इस महाँ मुश्किल होगा धनका संचे करना सेविंग्स प्रेम संबंद कैसे रहने वाले हैं तो देखिए प्रेम संबंदों के विशे में मैं आपको बता दूँ के प्रेम संबंद जो हैं वो आपके 22 जून 22 जून के बाद जब शुकर अपना राशी परिवरतन कर रहेंगे तो 22 जून के बाद आपको अपने प्रेम संबंदों में कुछ आशा की किरन दिखाई देगी जो आपके द्वारा प्रियास किये जा रहे हैं उन में इससे पहले नहीं और मित्रता के बीच आपके प्रेमी के साथ एक अंडरिस्टेंडिंग बनती हुई दिखाई देगी विवाहित व्यक्ति जो है पुरोशों या महिला उनका विवाहित जीवन काफी प्रभावित होता हुआ दिखाई दे रहा है इस पूरे महा मंगल के कारण क्योंकि मंगल महा पर नीच के हो करके बैठ रहे हैं आपसी तनाव कलेश ग्रह कलेश इस प्रकार की और इश बहुत ही समझदारी के साथ अपने स्पाउस के साथ वरताब करें बिहेव करें छोटी सी भी बात बड़े जगड़े का कारण बन सकती है बहुत होशार रहना पड़ेगा बहुत समझदारी से आपको अपने रिष्टे को कायम रखना पड़ेगा तो आगे बात करेंगे पर परिवार के संबंद परिवार एक संबंद जिसको कहते हैं वो भी सामानने ही रहेंगे कभी थोड़ा नीचे कभी उपर कभी नीचे उतार चड़ावाता रहेगा इस प्रकार के संबंद आपको देखने को अपने परिवार के सदस्यों के साथ मिलने वाले हैं और चात्र लोग बई छातर लोगों को ले करके मैँ कहना चाहता हूँ कि उनकी शिक्षा को ले करके थोड़ी परेशानी मुझे हो रही जो मैं गुरहों के इससिति देख रहा हूँ कि आपको महा निराशना होना पड़ जाए अपने परिनामों को ले करके शिक्षा संबंदित, तो बहुत सचेत रहें, काफी सचेत रहने की आवश्चक्ता है, और संतान की जहां तक बात है, संतान भी कुछ अच्छा प्रदर्शन उनका नहीं रह पाएगा, उनको लेकर के माता पिता की चिंता पूरे महा बनी रहेगी, स्वास कैसा रहेगा, देख स्वास्ते में भी उतार चड़ाब, रहेगा, ओवरॉल तो ठीक रहेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत उनने से किस चलता रहेगा, ये रहेगा, उपाएग क्या करें, उपाएग करें आप मंगलवार के दिन, हनुमान जी के मंदर में जाएं संधिया समय, वहां जाके तेल का दीपक जलाएं, परशाच चड़ाएं, मीठे का, बूंदी का, बेसन के लड़ू का, और हो सके तो गुलाब के फूलों की माला चड़ाएं, और जाते समय, पान का एक मीठा बीड़ा ले जाएं, वो उनके चरणों में रखें, हनुमान जी के वहीं बैठकर के उनकी पूज आरचना करें, हनुमान सोत्र है, हनुमान चालिसा है, इसका पाट करें, और एक मंगल का मैं लगू मंत्र दे रहा हूं, आप मकर राशी के जातकों को, क्योंकि विवाहित जीवन में काफी मुझे परेशानियात दिखाई दे रही हैं, मंगल बहुत परेशान करने वाले हैं डेली करना है, पृति दिन करना है, पूरे महा, और शनिवार के दिन, क्योंकि आपके उपर शनी की साले साती का भी पूरा प्रभाव बना हुआ है, तो आपने क्या करना है कि शनिवार, पृतिक शनिवार को शनी मंदर जाएं, वह जाकर के शनी महराज की पृतिमा पे सरसो आए नमाहा ये हुए मंत्र और या फिर शनी चालिसा का पाट करें ये आपके लिए बहुत आवशक है बहुत अत्यधिक आवशक है ये मंगल का और हनुमान जी का और शनी वार का और एक आपने करना है प्रते एक दिन इस नान के पश्चात प्रते काल सूरे देव को जल दें ये आप उपाय करें आपको निश्चित रूप से इसके लाब दिखाई देंगे तो ये था आप मगर राशी के जो जातक है उनका जून महा का राशी फन आपको पसंद आया आप इसको लाइक करें शेयर करें चैनल को भी सबस्क्राइब करना ना भूलें साथ ही जो बेल आइकन है उसको अविश्चे दबाएं ताकि आने वाले दिनों में जो भी हमारे कारे करमों के नई वीडियों हैं वो भी आप तक आसानी से पहुंच सकें और आप उन सभी का लाब समय नुसार प्राप्त कर सकें इसी के साथ साथ बहुत बहुत धन्यवाद जय माता दी